मीठी rasiligujiya खाना तो सबको पसंद होता है, पर इसको बनाने में बड़ी झंझट होती है। तो आज मैं आपके साथ ऐसा तरीका शेयर करूंगी जिसमें आप 5 मिनट में ढेर सारी रसीली बिना पूड़ी बेले gujiya बनाकर तैयार कर सकेंगे। और ख़ास बात यह है कि हम आटे से ये gujiya बनाकर तैयार करेंगे। तो इसको बनाना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर शुगर सिरप तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक पैन में एक कटोरी चीनी ले लेना है। जितनी मैंने चीनी ली है उतना ही यहाँ पे पानी डालना है। और सबसे पहले तो हमें शुगर को अच्छे से मेल्ट होने तक इसको अच्छे से उबाल लेना है। जब शुगर मेल्ट होने लग जाएगी ना धीरे-धीरे, तो यहाँ पर उबाल आने लग जाएगा। और जब उबाल आने लग जाएगा तो 2-3 मिनट तक और उबालना है। बहुत अच्छे से ये उबलने लग जाएगी और हल्की सी थिक हो जाएगी। तो हमें कोई ज़्यादा तार वाली चाशनी नहीं बनाना है। जैसे हम गुलाब जामुन के लिए चाशनी बनाते हैं ना, बस उसी तरीके की चाशनी हमें बना लेना है। ये देखिए चिपचिपी हो गई है, तो इसका मतलब हमारी चाशनी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम बना लेते हैं फिलिंग। तो फिलिंग बनाने के लिए आज हम यहाँ पर सिर्फ 2 चम्मच घी में फिलिंग बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले 1 चम्मच घी गरम करेंगे और उसमें हमें डाल देना है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आप आपकी पसंद से ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अगर आप चाहें तो बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं, बट इससे अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। तो 1 से 2 मिनट तक मैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को भून लूँगी। और इसको भूनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत फटाफट से ये भुन जाते हैं। देखिए हल्का सा यहाँ पर गोल्डन कलर आ गया है। तो अब मैं क्या करूँगी, यहाँ पर इसी में डाल दूँगी 1 कटोरी नारियल बूरा। ग्रेटेड नारियल डाला है, आप चाहे तो बूरे का यूज़ भी कर सकते हैं। और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके 1 मिनट तक भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे। इसको साइड में रख देती हूँ। अब मैंने 1 चम्मच और घी डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 1 कटोरी सूजी। आज जो gujiya मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बिना मावे के, बहुत कम घी में और बिल्कुल कम मेहनत में बनाकर तैयार करेंगे। आज हम जो बना रहे हैं gujiya samosa, बहुत इंस्टेंट बनकर तैयार होते हैं और आप 5 मिनट में ढेर सारी gujiya समोसे बनाकर तैयार करेंगे। टेस्ट बिल्कुल वैसा ही होगा, उससे भी बढ़कर होगा, बट होगा ये कि आपकी मेहनत बच जाएगी। तो इसका कलर चेंज होने तक हमें सूजी को अच्छे से भून लेना है। आप देख सकते हैं इसका हल्का सा ब्राउन कलर आ गया है। इतना ही हमें भूनना है। इस स्टेज पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल सकता है। इसको एक बाउल में निकाल लेना है। साथ में मैं इसमें ऐड कर दूंगी ड्राई फ्रूट्स जो हमने भून कर रखा था। उसके बाद इसको फ्लेवर देने के लिए मैंने इलायची डाल दी है, बहुत ही बढ़िया सा इलायची से फ्लेवर आता है। और यहाँ पर मैंने डाला है 2 चम्मच मिल्क पाउडर, एकदम ऑप्शनल है, मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने डाल दिया। इससे मावे वाला टेक्स्ट आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह पर आप दूध की मलाई का यूज़ भी कर सकते हैं। मेरे पास मिल्क पाउडर था तो मैंने डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। बस अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। अभी देखिए मैं यहाँ पर एक और चीज़ कर रही हूँ, मैंने यहाँ पर चीनी का पाउडर नहीं डाला है, उसकी जगह पर मैंने शुगर सिरप ही डाल दिया है। इससे क्या होगा, हमारा जो मिक्सचर है ना हल्का सा गीला हो जाएगा, इसमें हल्की सी बाइंडिंग आ जाएगी। क्योंकि जिस तरीके से आज ये समोसे gujiya हम बनाने वाले हैं उसके लिए जो फिलिंग है ना हल्की सी बाइंडिंग वाली चाहिए, मतलब बंधी हुई होना चाहिए। बिखरी बिखरी अगर फिलिंग होगी ना तो हम उसको बाइंड अच्छे से नहीं कर पाएंगे, गुजों को अच्छे से फोल्ड नहीं कर पाएंगे। तो बस यहाँ पर गीली सी हमने फिलिंग तैयार कर ली है। अब हम इसका डो लगा लेते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में मैंने एक कटोरी ले लिया है गेहूं का आटा और एक कटोरी मैंने लिया है मैदा। आप चाहें तो पूरे गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, पूरे मैदे से भी बना सकते हैं। रेशो आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हल्का सा नमक डाल देंगे मीठे को बैलेंस करने के लिए। और मुझे मीठे में हल्की सी अजवाइन पसंद है तो मैंने अजवाइन डाल दी है। आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें डालना है मोयन। तो यहाँ पर तीन से चार चम्मच ऑयल डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है सब तरफ से, ताकि मोयन आटे में बहुत बढ़िया से लग जाना चाहिए। आजकल हम ढेर सारी मैदे की चीज़ें खा रहे हैं और ये हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छी नहीं होती है, तो हमें कोशिश करना चाहिए कि हम कम से कम मैदे का यूज़ करें और आटे का ज़्यादा यूज़ करें। तो बस यहाँ पर अच्छे से बाइंड होने लग गया था जो हमारा आटा था, मुट्ठी बांध कर देखा था तो यहाँ पर अच्छा सा बंध रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा सा पानी करके इसका पूड़ी जैसा डो लगाना है। जैसे हम पूड़ी के लिए लगाते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड होता है ना ही एकदम सॉफ्ट होता है। और इसको ढक करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख दूंगी, जिससे कि ये आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। पाँच मिनट के बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, इसको लेना है और इस तरह से थोड़ा सा मसल लेना है। उसके बाद जितना भी जो आटा है ना उसको मैंने दो पोर्शन में डिवाइड कर लिया है। आप चाहे तो तीन चार जैसे भी आप आपके आटे के हिसाब से कर सकते हैं, कितना आपने आटा लिया है।
अब हमें क्या करना है, एक इसकी बड़ी सी रोटी बेल लेना है। रोटी का जैसे आप बेलते हैं उससे हल्का सा मोटा बेलना, बहुत ज़्यादा मोटा एकदम पतला भी नहीं रखना है। उसके बाद इस तरह से बीच से कट करेंगे, पहले दो पार्ट, फिर चार पार्ट, फिर छः और फिर आठ। एक रोटी में से हम इसको आठ पार्ट में डिवाइड कर लेंगे इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पर दिया है पानी और दो फिंगर की हेल्प से इस तरह से मैं सब में पानी लगा दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर मैदे का घोल भी पानी में घो, मैदे को पानी में घोल करके और उसका घोल भी यहाँ पर लगा सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पर हमारा जो हमने फिलिंग बनाकर तैयार की है हल्की सी गीली है इस तरह से। इस तरह से आप बाइंड करें ना तो हल्की सी बाइंड होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से मुझे यहाँ पर मैंने शुगर सिरप डाला था, बट मुझे हल्का सा कम लग रहा था, रूखी लग रही थी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया था। दूध डालने से ये हल्की सी गीली हो गई थी।
आप चाहें तो शुगर सिरप या दूध किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। हल्की सी गीली होना चाहिए। अब इस तरीके से रख के सबसे पहले हम नीचे वाला साइड उठाएंगे और दोनों को अच्छे से फोल्ड कर देंगे। इस तरह से कटोरी जैसी बन गई है। हल्का सा इसको प्रेस कर देंगे ताकि जो फिलिंग है वो इसमें सेट हो जाए। ऊपर का कोना पकड़ करके यहाँ पर हमें साइड में दबा देना है इस तरीके से। अब बस यहाँ पर जो दोनों साइड्स हैं उनको अच्छे से दबाते हुए हमें पैक कर देना है। अच्छे से दबाएंगे नहीं तो क्या होगा कि ये तलते टाइम खुल जाएंगे और खुलने से सारी जो फिलिंग है वो कढ़ाई में ही फैल जाएगी। तो इस तरह से अच्छे से पकड़ते हुए दबा देना है और देखिए हमारा ये समोसा बन करके तैयार हो गया है मीठा वाला। तो इसी तरीके से हमें सारा का सारा बनाकर तैयार कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सभी समोसे इस तरह से बना करके तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर मीडियम ऑयल में हमें इनको डाल देना है और डालकर जब एक तरफ से हल्का सा कलर आ जाएगा तो दोनों तरफ से भी अच्छे से कलर आने तक सेंक लेना है। पाँच से छः मिनट लग जाते हैं एक बैच को तलने में। आराम से तलना है, अगर आप हाई फ्लेम पर तलेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। और बस अब हमें क्या करना है, इनको गर्मा गर्म निकालना है और चाशनी में डाल देना है। थोड़े से ही समोसे मैंने यहाँ पर बनाए थे तो चाशनी कम रखी थी। आप ज़्यादा समोसे बना रहे हैं तो को, कोई गहरे बर्तन में चाशनी बनाइएगा ताकि समोसे अच्छे से डिप हो पाए। मैंने इस तरीके से समोसे के ऊपर चाशनी डाल दी है और बस हमारे टेस्टी समोसे gujiya या gujiya समोसे जो भी कह लीजिएगा बनकर तैयार है। होली आ रही है तो इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी और रसीले ये बनकर तैयार होते हैं। और वीडियो आपकी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।